The Wind in the Willows. The Wind in the Willows is a children's novel by the British novelist Kenneth Grahame. First published in 1908. The Wind in the Willows British उपन्यासकार Kenneth Grahame द्वारा बच्चों का उपन्यास है, जिसे पहली बार 1908 में प्रकाशित किया गया था। इसमें मोल, Ratty और Badger की कहानी का विवरण दिया गया है क्योंकि वे श्री टॉड की मदद करने की कोशिश करते हैं जब वह एक motorcar के प्रति जुनूनी हो जाता है और मुसीबत में पड़ जाता है। इसमें उनके बारे में छोटी कहानियों का भी विवरण दिया गया है जो मुख्य कथा से अलग हो गई हैं। यह उपन्यास सोने की कहानियों पर आधारित था, Grahame ने अपने बेटे Alastair को बताया था। इसे स्टेज और स्क्रीन दोनों के लिए कई बार अनुकूलित किया गया है। प्लॉट समरी। वसंत और ठीक मौसम के बाहर आने के साथ अच्छे स्वभाव वाला तिल वसंत की सफाई के साथ धैर्य खो देता है। वह अपने भूमिगत घर से भाग गया है और नदी पर समाप्त हो गया है, जिसे उसने पहले कभी नहीं देखा है। यहाँ वह चूहा से मिलता है जो एक वाटर वोल है, जो मोल को अपनी रोइंग बोट में सवारी के लिए ले जाता है। वे अच्छी तरह से साथ मिलते हैं और कई और दिन नौका विहार करते हैं, जिसमें Ratty मोल को नदी के रास्ते सिखाते हैं, जिसमें दो दोस्त Ratty के नदी के किनारे घर में एक साथ रहते हैं। गर्मी के एक दिन चूहा और तिल ग्रैंड टॉड हॉल के पास उतरते हैं और टॉड की यात्रा करते हैं। टॉड समृद्ध, उल्लासपूर्ण, मिलनसार और दयालु है, लेकिन अभिमानी और दानी है। वे नियमित रूप से वर्तमान सनक के प्रति जुनूनी हो जाता है, केवल उन्हें अचानक छोड़ने के लिए। उनका वर्तमान क्रेज उनके घोड़े से तैयार कारवां है। जब एक गुजरने वाली कार उसके घोड़े को डराती है और कारवां को खाई में पलट देती है, तो कारवां यात्रा के लिए टॉड का क्रेज तुरंत मोटरकारों के प्रति जुनून से बदल जाता है। बर्फीली सर्दियों के दिन मोल वाइल्डवुड में जाता है, जो मायावी लेकिन पुण्य और बुद्धिमान Badger से मिलने की उम्मीद करता है। वह जंगल में खो जाता है, डर के मारे छुप जाता है और एक पेड़ की आश्रय वाली जड़ों के बीच छिप जाता है। चूहा उसे पाता है क्योंकि बयाना में बर्फ गिरने लगती है। अपने घर का रास्ता खोजने की कोशिश करते हुए मोल Badger के डोर स्क्रेपर पर बूट स्क्रेपर पर अपनी पिंडली भौंकता है। Badger अपने बड़े और आरामदायक भूमिगत घर में रैट और मोल का स्वागत करता है। उन्हें गर्म भोजन, सूखे कपड़े और आश्वस्त करने वाली बातचीत प्रदान करता है। Badger अपने आगंतुकों से सीखता है कि टॉड ने सात कारों को दुर्घटनाग्रस्त कर दिया है, तीन बार अस्पताल में रहा है और उसने जुर्माना पर एक भाग्य खर्च किया है। वे यह संकल्प करते हैं कि जब समय सही होगा तो वे टॉड को खुद से बचाने की योजना बनाएंगे। वसंत के आगमन के साथ उन तीनों ने टॉड को गार्ड के रूप में खुद के साथ नजरबंद कर दिया, लेकिन टॉड बीमार होने का दिखावा करता है और Ratty को छोड़ने के लिए धोखा देता है ताकि वह बच सके।
बगैर और मोल टॉड हॉल में इस उम्मीद में रहते हैं कि टॉड वापस आ सकता है। Toad the Red Lion Inn में दोपहर के भोजन का ऑर्डर करता है और फिर एक motorcar को आँगन में खींचते हुए देखता है। कार लेते हुए वह इसे लापरवाही से चलाता है। पुलिस द्वारा पकड़ा जाता है और 20 साल के लिए जेल भेज दिया जाता है। जेल में टॉड को गैलर की बेटी की सहानुभूति मिलती है, जो उसे एक वॉशरवुमन के रूप में प्रच्छन्न होने से बचने में मदद करती है। गलतफहमी की एक लंबी श्रृंखला के बाद वह वाटर रैट के छेद पर लौट आता है। चूहा टॉड को अंदर ले जाता है और उसे सूचित करता है कि टॉड हॉल को वाइल्डवुड से वीजल्स, स्टोट्स और फेरेट्स द्वारा कब्जा कर लिया गया है, जिन्होंने मोल और बगैर को बाहर निकाल दिया है। दांतों से लैस बगैर, रैट, मोल और टॉड सुरंग के माध्यम से प्रवेश करते हैं और एक जश्न मनाने वाली पार्टी आयोजित करने वाले अनसुनी वाइल्ड वुडर्स पर झपट दौड़ते हैं। घुसपैठियों को दूर भगाने के बाद टॉड अपनी वापसी को चिन्हित करने के लिए एक भोज आयोजित करता है, जिसके दौरान वह चुपचाप और विनम्रता से व्यवहार करता है। वह उन लोगों की तलाश और क्षतिपूर्ति करके अपनी पहले की जातियों को पूरा करता है, जिनके साथ उसने अन्याय किया है, और चारों दोस्त हमेशा खुशी से रहते हैं। मुख्य कथा के अलावा पुस्तक में रैट और मोल की कई स्वतंत्र लघु कथाएँ शामिल हैं, जैसे कि ओटर के बेटे पोटली की खोज करते समय जंगली देवता पैन के साथ मुठभेड़ और समुद्री चूहे के साथ Ratty की बैठक। ये टॉड के कारनामों को क्रॉनिक करने वाले अध्यायों के बीच अधिकांश भाग के लिए दिखाई देते हैं और अक्सर इन्हें अकड़न और नाटकीयता से हटा दिया जाता है। सारांश का अंत। शुक्रिया।